First Byte की खबरें लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। इस खबर के प्रायोजक है जैना ज्वेलर्स, आबूलेन, मेरठ।
यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज करीब सवा चार घंटे मेरठ में रहे। क्रांति दिवस के मौके पर मेरठ पहुंचे योगी आदित्यनाथ ने कहा कि यूपी के साथ ही मेरठ भी नए कलेवर के रूप में उभर कर सामने आ रहा है। विक्टोरिया पार्क में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सीएम योगी ने यह कहा।
यहां के विकास की योजनाओं का भी हम लोगों ने अवलोकन किया। आज मेरठ अपने नए कलेवर के रूप में देश और दुनिया के सामने आ रही है। हम लोगों ने आज रैपिड रेल को भी देखा। रैपिड रेल का काम किस तेजी के साथ हो रहा है। देश की पहली रैपिड रेल है जो मेरठ और दिल्ली की दूरी को एकदम मिला देगी। यद्यपि ट्वेल्व लेन का एक्सप्रेसवे दिल्ली और मेरठ की दूरी को कम कर चुका है। याद करिए, जब उन क्रांतिकारियों ने दिल्ली पर हमला किया होगा, उस कालखंड में पैदल चले होंगे, लेकिन आज आपके पास ट्वेल्व लेन का एक्सप्रेसवे है। दिल्ली पैंतालीस मिनट में आप दिल्ली पहुंच सकते हैं। रैपिड रेल बनेगा, यह दूरी और भी कम हो जाएगी। आज Meerut one district one product के माध्यम से पूरे देश और पूरी दुनिया के अंदर स्पोर्ट्स आइटम के लिए जाना जा रहा है। और यही नहीं, मेजर ध्यानचंद के नाम पर प्रदेश का पहला स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी हम लोग मेरठ के अंदर ही बना रहे हैं और जिसका प्रधानमंत्री जी के कर कमलों से यहां पर शिलान्यास भी हो चुका है। कार्य तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। भाइयों बहनों, आज हमारी जिम्मेदारी बनती है ये कि भारत माता के उन महान सपूतों ने भारत की आजादी के बाद जिस नए भारत का सपना देखा था, आज वो नया भारत प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में पूरे देश, पूरी दुनिया के सामने छाता हुआ दिखाई दे रहा है। आज आप देख रहे होंगे पूरी दुनिया के अंदर कहीं भी कोई संकट आता है, दुनिया भारत की ओर देखती है, बड़ी आस भरी निगाहों से देखती है कि भारत का पुराना इतिहास रहा है, विश्व मानवता पर जहां कहीं भी संकट आया है, विश्व मानवता के ऊपर उस संकट के समय में भारत हमेशा मानवता के पक्ष में खड़ा हुआ है। और विश्व मानवता कहीं भी अपनी धरती पर प्रताड़ित भी हुआ है, उसे शरण देने का कार्य भारत की इस महान धरती ने सदैव किया है। इतिहास इस प्रकार के तमाम स्वर्णाक्षरों से भरा पड़ा है। और आज भी जब आप दुनिया के अंदर रूस और यूक्रेन के युद्ध को देख रहे होंगे, दुनिया तब भारत के प्रधानमंत्री जी की तरफ देखती है कि भारत के प्रधानमंत्री जी किस रूप में उसको नेतृत्व देते हुए दुनिया के अंदर शांति की बात करते हुए पूरी दुनिया को कह रहे हैं कि हम इस प्रकार के युद्धों से कोई परिणाम नहीं आने वाला है, शांति के मार्ग पर ही विश्व मानवता के कल्याण का मार्ग प्रशस्त किया जा सकता है। और प्रधानमंत्री मोदी जी की इस वचन को आज पूरी दुनिया अंगीकार करती हुई दिखाई दे रही है। आपने देखा होगा उत्तर प्रदेश, जिस उत्तर प्रदेश में लोग विकास के बारे में सोचते थे कि उत्तर प्रदेश विकास के मार्ग में बाधक है, एक बैरियर माना जाता था, देश के विकास का सबसे बड़ा बैरियर जिस उत्तर प्रदेश को समझा जाता था, आज वो उत्तर प्रदेश प्रधानमंत्री मोदी जी के मार्गदर्शन में, उनके नेतृत्व में विकास की नित नई ऊंचाइयों को आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। मेरठ की कनेक्टिविटी के बारे में ट्वेल्व लेन का एक्सप्रेस वे तो बताया, रैपिड रेल का ही बताया, गंगा एक्सप्रेस वे भी आपकी पूरब की दूरी को कम करता हुआ दिखाई दे रहा है। एयर कनेक्टिविटी के साथ जुड़ता हुआ यह क्षेत्र, Jewar airport, film city, medical device park, ये तमाम ऐसी चीजें हैं जो इस पश्चिमी उत्तर प्रदेश के विकास को पूर्वी उत्तर प्रदेश के साथ जोड़ते हुए देश के अंदर अग्रणी भूमिका के रूप में इस क्षेत्र को एक बार फिर से नेतृत्व की दिशा में आगे बढ़ा रहा है। तो भाइयों बहनों, हमें उस हर एक क्षेत्र में कार्य करना है जो आज की आवश्यकता बन चुकी है। जन आस्था का सम्मान करते हुए भी कैसे हम आपसी सम्मान और सौहार्द के साथ कार्यक्रम कर सकते हैं, उत्तर प्रदेश ने देश को दिखाया है भी। रामनवमी का आयोजन शांतिपूर्ण तरीके से, पच्चीस करोड़ की आबादी शांतिपूर्ण तरीके से सम्मानजनक ढंग से इस आयोजन को मना सकती है। ये उत्तर प्रदेश ने दुनिया के सामने, देश के सामने एक उदाहरण प्रस्तुत किया। हनुमत जयंती के कार्यक्रम शांतिपूर्ण तरीके से हो सकते हैं। उत्तर प्रदेश ने एक नजीर प्रस्तुत की और अनावश्यक माइक भी हट सकते हैं और उसके माध्यम से होने वाले शोरगुल को भी हम मिलकर के संवाद के माध्यम से दूर कर सकते हैं। और उत्तर प्रदेश ही है संवाद के माध्यम से अलविदा की नमाज सड़कों पर नहीं होगी बल्कि अपनी इबादत गाहों में ही होगी। यह भी उत्तर प्रदेश ने करके दिखाया है। पर्व और त्योहार शांतिपूर्ण तरीके से मनाए जाएंगे। हमारी आस्था का सम्मान सरकार करेगी, सरकार सुविधाएं देंगी, लेकिन हम सामान्य नागरिक के आवागमन को बाधित नहीं होने देंगे। यह भी संकल्प उत्तर प्रदेश की पच्चीस करोड़ जनता का नए भारत के नए उत्तर प्रदेश की एक नई कहानी को लिख रहा है कि उत्तर प्रदेश विकास की इस प्रक्रिया के साथ तेजी के साथ उभरती हुई एक नई अर्थव्यवस्था के रूप में अपना स्थान बनाएगा। श्री मोदी जी ने आजादी के अमृत महोत्सव को अगले पच्चीस वर्षों के लिए अमृत काल के रूप में भारत की जनता को कहा है कि अमृत काल के महत्व को हमें समझना होगा। जो व्यक्ति जिस क्षेत्र में है वह व्यक्ति अपनी जिम्मेदारियों का ईमानदारी पूर्वक निर्वहन कर रहा है, तो मतलब वह देश की आजादी के अमृत काल के उत्सव का सहभागी बनकर के भारत को एक भारत श्रेष्ठ भारत बनाने की ओर अग्रसर हो रहा है। जो जिस क्षेत्र में है, प्रशासनिक अधिकारी प्रशासनिक क्षेत्र में, जनप्रतिनिधि अपने क्षेत्र में, किसी भी क्षेत्र का जनप्रतिनिधि हो, मान्य सांसद हैं, मान्य विधायक हैं, जिला पंचायत के अध्यक्ष हैं, ब्लॉक प्रमुख हैं, मेयर हैं, चेयरमैन हैं, पार्षद हैं, प्रधान हैं, क्षेत्र पंचायत समिति के सदस्य हैं, निगम और बोर्ड के अध्यक्ष हैं, किसी भी क्षेत्र में कार्य करने वाला कोई भी जनप्रतिनिधि है, किसान अपने क्षेत्र में, मजदूर श्रमिक अपने क्षेत्र में, युवा अपने क्षेत्र में, विद्यार्थी अपने क्षेत्र में, हर एक फील्ड का व्यक्ति अगर अपनी अपनी जिम्मेदारियों का ईमानदारी पूर्वक निर्वहन करता है तो अमृत काल में भारत माता के प्रति उसकी सबसे बड़ी सेवा होगी। और यही संकल्प तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने हम सबको दिलाया है।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Firstbyte.tv. नमस्कार।